साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए mppsc 2020 और 2021 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण आपका टॉपिक है यूनिट 8 का। जो यूनिट 8 है आपकी वो करंट अफेयर को कवर करती है, जैसा कि आपको पता है समसामयिक घटना संग्रह को कवर करती है। तो उसी का एक टॉपिक लेकर के आ गए हम, प्रमुख सम्मेलन एवं बैठकें जो 2020 और 2021 के दौरान हुई हैं। ठीक है, सबसे पहले तो हम आपसे माफ़ी चाहेंगे कि साढ़े बारह बजे हम वीडियो नहीं लेकर के आ पाए, क्योंकि हम थोड़ा आउटर में हैं और आपके लिए हम अपनी गाड़ी को रोक करके यहाँ पर वीडियो मतलब कि एडिटिंग हमने कर ली थी और वीडियो आपके लिए हम लेकर के आ गए हैं। थोड़ी छोटी वीडियो होगी, लेकिन आप इसको गौर से देखिएगा क्योंकि एक एक प्रश्न आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए शुरुआत करते हैं, सीधे चलते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। बिम्स्टेक की सत्रहवीं मंत्री स्तरीय बैठक किसकी अध्यक्षता में संपन्न हुई है? कौन यहाँ पर अध्यक्षता किस देश ने की थी, यह आपसे पूछा जा रहा है। बिम्स्टेक सत्रहवीं मंत्री स्तरीय जो बैठक हुई थी, ठीक है, पूरी जानकारी आपको इसके बारे में देंगे। पहले ऑप्शन देख लेते हैं, रूस, भारत, पाकिस्तान या फिर श्रीलंका। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि श्रीलंका की अध्यक्षता में बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय सत्रहवीं बैठक संपन्न हुई है। कब हुई है? तो 1 अप्रैल 2021 को हुई है और यह बैठक वर्चुअल प्रारूप में की गई। जैसा कि आपको पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से कोई भी बैठक, कोई भी सम्मेलन लोगों की उपस्थिति में नहीं हो रहा है। सारी जो बैठक या फिर सम्मेलन है वो सब वर्चुअल माध्यम से किए जा रहे हैं, यानी कि ऑनलाइन माध्यम से किए जा रहे हैं। इसलिए ये बैठक भी जो है वो ऑनलाइन माध्यम से की गई। 1 अप्रैल 2021 को संपन्न हुई है और श्रीलंका की अध्यक्षता में यह बैठक संपन्न हुई है। महत्वपूर्ण ये प्रश्न है आपके लिए, आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 2। नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला 2021 कब से कब तक आयोजित किया गया? 8 से 9 मई 2021, 6 से 9 मार्च 2021, 24 से 26 फरवरी 2021 या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि 6 से 9 मार्च 2021 के मध्य में नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला 2021 को आयोजित किया गया। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए यहाँ पर तो डेट ही दी है, नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला 2021 6 से 9 मार्च 2021 तक आयोजित किया गया। कोविड नाइन्टीन की वजह से यह मेला वर्चुअल प्रारूप में आयोजित किया गया है। क्यों आयोजित किया जा रहा है वर्चुअल प्रारूप में, वो हमने आपको बता दिया। अगर भीड़ इकट्ठा होगी तो कोविड नाइन्टीन के ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ने की संभावना रहती है, इसलिए वर्चुअल यानी कि ऑनलाइन माध्यम से ये सारी चीज़ें आयोजित की जा रही हैं। ठीक है, तो थीम क्या थी इस मेले की, थीम आपसे पूछी जा सकती है। तो नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला 2021 की थीम है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020। याद रखिएगा यहाँ पर 2021 नहीं है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जो है वो इस वर्ष की थीम है नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला 2021 की। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 3। देखिए तो सरस आजीविका मेला 2021 कहां पर आयोजित किया गया है? दिल्ली, नोएडा, पटना या फिर जयपुर। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि नोएडा उत्तर प्रदेश में सरस आजीविका मेला 2021 को आयोजित किया गया है। देखिए तो सरस आजीविका मेला 2021 नोएडा में 26 फरवरी से 14 मार्च 2021 के मध्य मनाया गया। डेट आपको जरूर याद रखना है, 26 फरवरी से 14 मार्च 2021 के मध्य मनाया गया। यह मेला ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था। तो किस मंत्रालय ने इस मेले को आयोजित करवाया, तो ये भी याद रखिएगा, यह मेला ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा आयोजित करवाया गया। सही आंसर बी यानी कि नोएडा उत्तर प्रदेश में सरस आजीविका मेला 2021 आयोजित किया गया था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर चार देखते हैं। तो आसियान इंडिया हैकथॉन 2021 का आयोजन कब से कब तक में हुआ है? 1 से 5 फरवरी 2021, 3 से 7 जनवरी 2021, 1 से 3 फरवरी 2021 या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी यानी कि 3 से 7 जनवरी 2021 के मध्य आसियान इंडिया हैकथॉन मेला 2021 का आयोजन किया गया। तो देखिए, ASEAN India hackathon 2021 video conferencing के माध्यम से 1 फरवरी से 3 फरवरी 2021 के मध्य आयोजित किया गया था। किसके द्वारा, किस मंत्रालय के द्वारा आयोजित कराया गया? तो याद रखिएगा, यह केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की पहल थी। किसने आयोजित करवाया? केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के द्वारा आयोजित करवाया गया है। ASEAN India hackathon 2021 video conferencing के माध्यम से आयोजित करवाया गया, यानी कि वर्चुअल माध्यम से आयोजित करवाया गया है। डेट है 1 फरवरी से 3 फरवरी 2021। ठीक है, सारे फैक्ट आपके लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह प्रश्न आगामी सभी परीक्षाएं जितनी भी आपकी आने वाली हैं, M P S I, M P P S C 2020, M P P S C 2021, M P पटवारी, सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण ये सीरीज हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 5 की बात करते हैं। तो आदि महोत्सव 2021 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? एम वेंकैया नायडू, नरेंद्र मोदी, नरेंद्र सिंह तोमर या फिर स्मृति ईरानी। चलिए आंसर देखते हैं, फिर इसके बारे में आपको कुछ जानकारी देते हैं। देखिए, सही आंसर है ए यानी कि एम वेंकैया नायडू जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं, इनके द्वारा आदि महोत्सव 2021 का उद्घाटन किया गया। अब कब किया गया और कहां पर किया गया वो जानकारी आइए हम आपको देते हैं। देखिए, तो आदि महोत्सव 2021 का आयोजन नई दिल्ली में 1 से 5 फरवरी 2021 के मध्य आयोजित किया गया। डेट आपको याद रखनी है, 1 से 5 फरवरी 2021 के मध्य नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया आदि महोत्सव 2021। इसका उद्घाटन उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा किया गया। यहाँ पर आपके लिए आज का प्रश्न बन रहा है जो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि जो उपराष्ट्रपति हैं वो किस सदन के सभापति होते हैं। जैसा कि आपको पता है हमारे संविधान में, हमारे भारत में दो सदन होता है, एक होता है उच्च सदन, एक होता है निम्न सदन। तो बताइए कि जो भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू हैं वो किस सदन के सभापति हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। जो प्रश्न हमने आपसे पूछा है यह प्रश्न भी कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर छह की बात करते हैं। देखिए, तो सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2021 की थीम क्या थी? आपको पता है थीम अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती है। जब पेपर को का लेवल थोड़ा सा अप किया जाता है तो आपसे जो दिवस होते हैं उनकी थीम पूछ ली जाती है, जो सम्मेलन आयोजित किए जाते हैं उनकी थीम पूछ ली जाती है। तो यही आपसे प्रश्न पूछा गया है, सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2021 की थीम क्या थी? आइए देखते हैं। ऑप्शन है आत्मनिर्भर भारत में योगदान, ऑप्शन बी है स्किल इंडिया, ऑप्शन सी है डेवलपिंग इंडिया, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि आत्मनिर्भर भारत में योगदान सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2021 की थीम रही थी। देखिए कब मनाया गया, तो सोलहवां भारतीय प्रवासी दिवस सम्मेलन 2021 वर्चुअल प्रारूप में 9 जनवरी 2021 को आयोजित किया गया। अब देखिए ये क्यों मनाया जाता है, तो 9 जनवरी को ही, 9 जनवरी 1915 को जो अपने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी हैं वो दक्षिण अफ्रीका से भारत लौट करके आए थे, तो उन्हीं की याद में, उनके भारत पुनरागमन की याद में यहाँ पर जो है प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। इंग्लिश में से एन आर आई डे कहते हैं, याद रखिएगा। तो अभी सोलहवां क्रम में जो है सोलहवां मनाया गया है, तो सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2021 को मनाया गया, वर्चुअली प्रारूप में 9 जनवरी 2021 को मनाया गया। ठीक है, थीम क्या रखी गई है इस वर्ष के जो प्रवासी भारतीय दिवस है, तो याद रखिएगा आत्मनिर्भर भारत में योगदान इस वर्ष की थीम रखी गई है। ठीक है, तो थीम है आत्मनिर्भर भारत में योगदान इस वर्ष की थीम है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सात। देखिए प्रश्न नंबर सात आपके सामने आ रहा है। चौबीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2021 कब से कब तक आयोजित किया गया? 18 से 20 फरवरी 2021, 9 से 12 जनवरी 2021, 12 से 16 जनवरी 2021 या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि 12 से 16 जनवरी 2021 के मध्य में चौबीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव आयोजित किया गया। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो चौबीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2021 वर्चुअल प्रारूप में 12 से 16 जनवरी 2021 के मध्य आयोजित किया गया। इस दिवस की थीम क्या थी? तो याद रखिएगा युवा उत्साह नए भारत का। ठीक है, क्या थीम थी? युवा उत्साह नए भारत का इस वर्ष की थीम थी चौबीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2021। आपसे क्रम पूछा जा सकता है कि कौन से क्रम का राष्ट्रीय युवा महोत्सव था, तो याद रखिएगा चौबीसवें क्रम का राष्ट्रीय युवा महोत्सव था। थीम क्या रखी गई थी? तो युवा उत्साह नए भारत का इस वर्ष की थीम रखी गई थी। ये प्रश्न आपके लिए बन सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आठ की बात करते हैं। एक सौ आठवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहां पर किया गया? पुणे महाराष्ट्र, कोलकाता पश्चिम बंगाल, पटना बिहार, भोपाल मध्य प्रदेश। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि पुणे महाराष्ट्र में 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया। कुछ जानकारी देख लीजिए। तो 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस डीम्ड यूनिवर्सिटी पुणे महाराष्ट्र में 3 से 7 जनवरी 2021 के मध्य आयोजित किया गया। कहां पर? डीम्ड यूनिवर्सिटी में। डीम्ड यूनिवर्सिटी कहां पर है? तो पुणे महाराष्ट्र में। कब से कब तक? तो 3 से 7 जनवरी 2021 के मध्य आयोजित किया गया 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन। थीम क्या थी? तो थीम भी आपको याद रखनी है 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी इस वर्ष की थीम रखी गई। 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की थीम आपको याद रखनी है, नोट डाउन कर लीजिएगा। ये सारे के सारे प्रश्न एक एक फैक्ट आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 9 की ओर चलते हैं।
भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन 2021 कब आयोजित किया गया? 21 जनवरी 2021, 19-20 जनवरी 2020, 25 फरवरी 2021 या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। भारतीय डिजिटल शिखर सम्मेलन, सही आंसर बी यानी कि 19 से 20 जनवरी 2020 के मध्य में भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। देखिए भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन 2021 वर्चुअल प्रारूप में 19 से 20 जनवरी 2021 के मध्य आयोजित किया गया। यहाँ पर जो ऑप्शन है बी, उसको आप 2021 कर लीजिएगा, यहाँ पर गलती से 2020 टाइप हो गया, ठीक है, तो 2021 कर लीजिए। 19 से 20 जनवरी 2021 के मध्य यहाँ पर भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। थीम क्या रही थी भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन 2021 की? तो याद रखिएगा आत्मनिर्भर भारत नए दशक की शुरुआत इस वर्ष की थीम रही है, ठीक है। ऊपर प्रश्न में भी आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन 2021। अब 2021 जब आयोजित किया गया तो सीधी सी बात है 2021 में ही आयोजित किया गया होगा। तो 19-20 जनवरी 2021 को भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है। याद रखिएगा थीम आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाएगी, आत्मनिर्भर भारत नए दशक की शुरुआत इस वर्ष की भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन की थीम रही है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 10 देखते हैं। प्रथम विश्व सौर प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2020 का आयोजन कब किया गया? यहाँ पर 2020 दिया है तो सीधे आपको ऑप्शन में 2020 ही मिल जाएगा, ठीक है। तो 8 सितंबर 2020, 12 अगस्त 2020, 25 दिसंबर 2020 या फिर इनमें से कोई नहीं। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए यानी कि 8 सितंबर 2020 को प्रथम विश्व सौर प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2020 का आयोजन किया गया था, ठीक है। इसे अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन द्वारा आयोजित किया गया था। तो आपको याद रखना है किसने आयोजित किया, तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के द्वारा आयोजित किया गया प्रथम विश्व सौर प्रौद्योगिकी सम्मेलन। अब देखिए ये पहला पहला विश्व सौर प्रौद्योगिकी सम्मेलन है, इसलिए आपके लिए महत्वपूर्ण है। और 2020 8 सितंबर को आयोजित किया गया है तो आपके लिए और भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि थोड़ी सी पुरानी करंट अफेयर अगर आप, आपके एग्जाम में पूछी जाती है तो यह प्रश्न आपके लिए बन सकता है, क्योंकि सौर ऊर्जा पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। जैसा कि हमने आज सुबह वाली करंट अफेयर में भी आपको बताया था कि विश्व का पहला या फिर एकमात्र जो है सौर ऊर्जा से बना हुआ वृक्ष कहाँ पर बनाया गया है, तो दुर्गापुरा पश्चिम बंगाल में बनाया गया है। तो ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपके 10 महत्वपूर्ण प्रश्न जो थे सम्मेलन एवं बैठकों से संबंधित वो हमने क्लियर करा दिए। आज समय थोड़ा सा कम था हमारे पास में, उसके लिए हम ऑलरेडी माफ़ी आपसे मांग चुके हैं। एक बार फिर से आपसे माफ़ी मांगते हैं क्योंकि आपका भी समय बहुत महत्वपूर्ण है। तो कल से आपकी सारी क्लासेस बिल्कुल स्टार्ट हो जाएंगी, टाइम टू टाइम सारे प्रश्न आपके लिए Practice Set आते रहेंगे। बाकी आपको बता दें आज हमने सुबह साढ़े सात बजे चार जुलाई करंट अफेयर वाली वीडियो में आपके लिए आज हमने एक और यहाँ पर जो अवार्ड्स की सीरीज हम लेकर के आ रहे थे, तो अवार्ड्स की सीरीज में महात्मा गांधी सम्मान हमने यहाँ पर डिस्कस किया है, तो जाकर के जरूर देख लीजिएगा, आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। महात्मा गांधी सम्मान भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है, किसको दिया गया, कितनी राशि दी जाती है, वो सारी चीज़ें हमने वहाँ पर डिस्कस की हैं। जैसा कि आपको पता है रोज़ सुबह साढ़े सात बजे हम करंट अफेयर की वीडियो लेकर के आते हैं, जिसमें हम डेली बेस पर आपकी करंट अफेयर कराते हैं, डेली बेस पर एमपी करंट अफेयर के पाँच प्रश्न कराते हैं, स्टैटिक जीके के पाँच प्रश्न महत्वपूर्ण कराते हैं और एक अवार्ड को डिस्कस करते हैं। तो सेम यही पैटर्न आज भी हमने सुबह साढ़े सात बजे वाली वीडियो में रखा है, जाकर के जरूर देख लीजिएगा। इससे जस्ट नीचे वाली वीडियो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। बाकी इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे सक्सेस चैनल Success junction टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ऐप पर जाइए, वहाँ पर सर्च कीजिए Success Junction, आपको हमारा चैनल देखने को मिल जाएगा। वहाँ पर आप ज्वाइन कर लीजिए। पुरानी सारी वीडियो, सारे नोटिफिकेशन और सारे के सारे पीडीएफ आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। डाउनलोड करके तैयारियाँ स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है, उल्टी गिनती स्टार्ट हो चुकी है। पच्चीस जुलाई को आपका एग्जाम है, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं कल सुबह साढ़े सात बजे वाली करंट अफेयर वाली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा। नमस्कार।